हलो दोस्तों देखिए इसके पहले वाले वीडियो में मैं कुरुसिया चलाने के लिए सिखाए थी जिसमें चैन बनाने के लिए बताए थे देखिए इस तरीके से और इसी में डिजाइन देने के लिए आपको बताते हैं चैन के बाद दूसरा स्टेप क्या होता है जिसको बो कि दागा को में आई हैं ठेखिए और यह चाहन दिख रहां है इसमें पकर उपर की और ऐसे घीशि chu फिर दूसरे स्रेटीक में के मार वह प्र फिर इस दागा को लेना है और योजोगों को एक साथ इसे गिरा देना है फिर दूब अचा फीर दागा को ऐसे ले ना है फिर इसको ऐसे निकाल लेना है हो गया है फिर देखिए फिर देक्स श्यक्रसने अगला चैन में वैसे रिकर रेंगे देखिए यह घड्रों कि फिर इसमें ऐसे फंदलेंगे फिर इसको ये दूसरे चैन में एन यहां ले लिए मैंने फिर दूसरे चैन में इसको खूलें पिर पिर फिर इस द्धागा को जब्लों । फिर इसको निकालेगे फिर तीन धार हो गया मेरा इसा कितना अच्छा सबांड है फिर उसी तरह जितना чain में फिर इसको लिना फिर इसको नहीं से निकालें फिर तीद फिर We दो कर ना है पीर दो को एक करना इस तरीके से फिर देखें फिर इस सारे चैन में करते जाएंकिंगा देखिए मैं आराम से धीरे धीरे करके बता देखिए दो गया फिर इसको एक करेंगे फिर फंदा डालेंगे फिर इसके इस चैन में देखिए फिर इसको ऐसे निकाले फिर इसको तीन को दो करेंगे फिर दो को एक करेंगे ठीक है फिर दुबारा देखिए इसको फंदा डालेंगे फिर इसको डालें देखिए इसी तरह स हर चैन में हम करते जाएं है हुआ है हुआ है है फिर देखिए नेक्स्ट चैन है नेक्स्ट चैन में ऐसे करेंगे इस तरीके से परतेख चैन में देख रहे हैं कि इसी तरह से प्रैक्टिस करते रहेगा तो बहुत जल्द ही आ जाएगा इस तरीके से ऐसे करते जाएंगा देखिए लाश्ट चैन आ रहा है लाश्ट चैन में भी हमको वैसा ही करना है देखिए लाश्ट में बचा लाश्ट में सारा कर दीए फिर यहां पर एक एक इक्ष्टा चैन ऐसे बना लें देखिए इस तरीके से मेरा इलांगले डिजान बनकर तयार हो गया है अब इस तरीके से आप इस पर और भी बहुत तरह की डियान बना सकते हैं स्वेटर बनाना थाली पोस्ट जरदा जो भी होगा कुरुश्या से ऐसा ही बनता है इसके नेक्स्ट वीडियो में हम आपको डियान बताने वाले हैं वीडियो देखने के लिए थैंके